वेलकम बैक गाइस तुमें अनादर वीडियो तो गाइस फाइनली रियल में अर्जो 55G के लिए रियल वाई 5.0 एंड्रोइड 14 की जो अर्ली एक्सेस की अप्लिकेशन है वो उपन हो चुकी है तो अगर आप इसको इंस्टॉल करना चाहते हैं इसको एक्सपिरियंस करना चाह है क्या इसकी प्रोसेस है कैसा अप्लाई कर सकते हैं किन पॉइंट्स को आपको ध्यान में रखना है क्या कुछ प्रॉब्लम्स आपको देखने के लिए मिल सकती है यह सभी कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूं तो गाइस वीडियो काफी इंफर्मेटिव होगा तो वी ये ओगे दोस्ते आपर इसकी ऑफिशल इंफरमेशन अब बात करें कि यूजर्स को यह अपडेट मिलेगा यानि कि आपके फोन का रिक्वाइड वर्जन पुरा होना चाहिए तो जो रिक्वाइड वर्जन है इन तीनों में से कोई भी वर्जन अगर आपके डिवाइस में है तो आप इस अपडेट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और आपको यह अपडेट जो है वो मिल जाएगा यह होगे दोस्तों अपर इसके रिक्वाइड वर्जन की बात अब मैं आपको बता देता हूं कि कैसे आपको अप्लीकेशन इस अप्लिकेशन नोटिस अपन हो जाएगा जिसमें कि थोड़ी दिर बाद आपको नीचे अप्लाई नौ का बटन जो है वो इनेबल देखने के लिये मिल जायगा, आपको इस अप्लाई नउपर क्लिक करना है, अब आपके सामने जो पेज आपको अपना mobile number या फिर email id डालना है और नीचे जो यहाँ पर consent है terms and conditions का वो आपको check करना है और simply submit बटम पर submit कर देना है अब आपकी जो application है वो यहाँ पर realme के पास under review रहेगी और जब realme इसको approve कर देगा तो फिर आपको आपके device में इसका जो update है वो देखने के लिए मिल जाएगा यह होगे दोस्तों यहाँ पर इसकी process अब हम देख लेते हैं कि किन points को आपको ध्यान में रखना चाहिए अगर आप इस update को करना चाहते हैं तो दोस्तों अगर बात करें कि अगर आप इस update को करना चाहते हैं तो आपको किन points को ध्यान में रखना चाहिए तो सबसे पहला जो point है वो यह है कि आपका phone जो है वो route नहीं होना चाहिए इसके बाद आपको अपने phone के data का backup बना लेना चाहिए ताकि आपको कोई भी data loss ना हो इसके बाद जो third point है वो यह है कि आपको जितनी भी application से उनको play store से update कर लेना चाहिए latest version पर खास करकि third party application को क्योंकि अब भी हो सकता है कि बहुत सारी जो application से android 14 के साथ comfortable ना हो इसलिए आपको इसको latest version पर update कर लेना चाहिए इसके बाद जो point है वो next point सबसे important है कि एक early access का update है यानि कि एक beta update है तो हो सकता है आपके phone में यापर बहुत सारे problems देखने के लिए मिलें आपका phone जो हो normal work ना करें जैसे कि battery draining issue, app crash हो जाना या फिर और भी बहुत सारे problems देखने के लिए मिल सकते हैं बहुत सारे bugs आपको याँ पर देखने के लिए मिलेंगे नहीं तो या update जो है वो fail हो सकता है साथ ही आपके phone की बैटरी है वो भी 60% से अबव चार्ज होनी चाहिए तो यह कुछ points है दोस्तों जिसका कि आपको यहाँ पर ध्यान रखना है तो यह दोस्तों यहाँ पर इस update से related पूरी information थी जो मैं आपके साथ शेयर कर दी तो I hope यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक जरूर से कर दीजीगा तो इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही था मिलते हैं फिर किसी next वीडियो में तब तक के लिए जैहन